नमस्कार मित्रों, मैं प्रदीप विश्वकर्मा हाजिर हूं आपके सामने आपका अपना मन पसंदीदा कार्यक्रम Ek Mulakat लेकर। जैसा कि हम हमेशा करते हैं, आपकी मुलाकात कराते हैं किसी खास शख्स से, और आज हमारे साथ जो शख्स हैं वो खास इसलिए हैं क्योंकि उनके पास एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि चार बड़े बड़े विभाग हैं और बड़े कद्दावर नेता हैं। तीन दशक से एम एल ए हैं, आठ बार के विधायक हैं और हनुमान जी के भक्त हैं। और यही कारण है कि शाहजहांपुर में उन्होंने हनुमान जी की इतनी ऊंची, इतनी बड़ी मूर्ति लगवाई कि आज तक उसके बराबर कोई हनुमान जी की इतनी बड़ी मूर्ति नहीं लगवा सका है। हम बात करें सुरेश खन्ना जी की। सुरेश खन्ना जी संसदीय कार्य मंत्री, नगर विकास मंत्री और इसके साथ साथ में गरीबी उन्मूलन, शहरी विकास और तमाम और भी विभाग आपके पास, सूडा तमाम विभाग आपके पास में, जल निगम भी है, छोटे विभाग भी हैं। तो सर बहुत बहुत बधाई आपको।
धन्यवाद।
आप इतना लंबा अनुभव, आठ बार के विधायक, मुझे आज भी याद है कि जब दो हज़ार सत्रह में आ, कैबिनेट बनने जा रही या दो हज़ार सत्रह में जब सरकार बनने जा रही थी तो मुख्यमंत्री के रूप में भी आपका नाम उछला था।
नाम आने का कोई मतलब नहीं था।
जी जी।
पार्टी को जो जिम्मेदारी देना थी, जो पार्टी ने जिम्मेदारी दी, कोशिश यह है कि उसको बखूबी निभाएं और बेटर परफॉर्म करें।
लेकिन आपके साथ अच्छी बात है कि आपने ही मुख्यमंत्री योगी नाथ जी का नाम प्रस्तावित किया था।
जी, वो मैं विधानमंडल दल का नेता था उस समय तक। भारतीय जनता पार्टी विधानमंडल दल का मैं नेता था। उस नेता की हैसियत से मैंने नाम प्रस्तावित किया था और माननीय योगी जी मुख्यमंत्री हैं और बहुत लोकप्रिय मुख्यमंत्री। अभी आपने देखा होगा लोकसभा के चुनाव में कि मोदी जी, अमित शाह जी के बाद उन्हीं की मांग थी सबसे ज़्यादा।
जी जी हाँ, उनकी मांग केरल तक से मांग आती रही।
जब से वो जब से बने हैं तब से उन्होंने अपना कद बढ़ाया है, जनता का विश्वास अर्जित किया है और लोकप्रियता हासिल की है। कुल मिला के जो कानून व्यवस्था की स्थिति पर के बारे में तमाम प्रश्न चिन्ह लगते थे पिछली सरकार में, उसको उन्होंने काफ़ी दुरुस्त किया।
ये ठीक बात है। आप कहा जाता है कि आप हनुमान जी के बहुत बड़े भक्त हैं। जी
मैं मेरी निजी आस्था का प्रश्न है ये, और मैं हर समय हनुमान जी को साथ में ही उनकी मूर्ति रखता हूँ और एक बहुत कॉन्फिडेंस है कि उनके
मैं ठीक बात है।
जैसे भगवान ईश्वर का हाथ सर पर है।
एक और बहुत ही व्यक्तिगत सवाल है, अगर आप कहें तो, क्या यही कारण है कि हनुमान जी की भक्ति का ही वो प्रभाव है कि आपने शादी नहीं की?
नहीं, शादी तो राजनीति की वजह से नहीं की।
अच्छा
राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले व्यक्ति के पास समय का अभाव होता है, जिम्मेदारी जब होती है तो ज़्यादा अभाव होता है।
जी। हम्म
तो प्रारंभ से ये सोचा कि राजनीति ही करना है। मैं एम एल ए बनने से पहले वकालत करता था,
जी।
लेकिन
लखनऊ विश्वविद्यालय से आपने एल एल बी भी किया।
जी लखनऊ विश्वविद्यालय से एल एल बी किया।
जी।
मैं एक साल यहाँ पर एल एल एम में भी रहा, लेकिन बाद में परिस्थिति ऐसी थी कि हमको शाहजहांपुर में वकालत हमने ज्वाइन करी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मैं वकालत करता था विधायक बनने से पहले, लेकिन तब भी मन में यही था कि हमको पूरे समय राजनीति करना है। राजनीति में ही आने की वजह से ही परिवार बनाने का मन नहीं बनाया। जी हाँ
तीस साल से आप विधायक हैं, आठ बार आप विधायक रह चुके हैं, और आ, अगर मैं गलत नहीं हूं तो वो जब भारतीय जनता पार्टी वनवास झेल रही थी चौदह साल का, यूपी में कहीं कुछ उनका ज़्यादा श्रेय नहीं था, तब भी आप लगातार जीतते रहे।
जी हाँ, शाहजहांपुर के लोगों को ये भरोसा है
जी
कि जो मेरे मुंह से कुछ निकलेगा वो ज़रूर होगा, और जो कुछ भी मेरा कार्यप्रणाली है, जो भी दिनचर्या है, वो शाहजहांपुर की जनता को समर्पित रही। अब चूंकि मंत्रिमंडल के रूप में, मंत्रिमंडल के मंत्री के रूप में मेरी जिम्मेदारी प्रदेश की है, तो मैं उस जिम्मेदारी को निभाता हूँ।
जी हम्म
लेकिन हर हफ्ते कोशिश करता हूँ कि शाहजहांपुर जरूर जाऊँ और जाता हूँ।
जी।
और वहाँ के लोग लोगों ने बहुत सम्मान दिया, बहुत स्नेह प्यार दिया, और उन्हीं लोगों की वजह से आज हम यहाँ पहुँचे।
बात आपके विभाग की करें, स्मार्ट सिटी का बहुत जोर शोर से शुरू की गई थी कि स्मार्ट सिटी बनेगी, क्या प्रगति है उसमें?
देखिए, स्मार्ट सिटी का मतलब यह है कि हर लोकल बॉडीज से जो सुविधाएं अनुमन्य हों वो चुस्त दुरुस्त हों।
जी
केंद्र ने सौ स्मार्ट सिटी की घोषणा की, उसमें से दस Uttar Pradesh में है। कुछ पहले चरण में आए, कुछ दूसरे में आए, कुछ तीसरे में आए। तो जो पहले और दूसरे चरण में जो शहर आए स्मार्ट में, उसमें हम काफ़ी कुछ काम कर रहे हैं, काफ़ी आगे बढ़ा है। और मैं समझता हूँ कि निकट भविष्य में हम ये मॉडल पेश करने के लिए सक्षम होंगे, चाहे पेयजल की व्यवस्था हो, चाहे स्वच्छता हो, चाहे आवास हो, चाहे ट्रैफिक मैनेजमेंट हो, चाहे विद्युत सप्लाई हो। तो जो भी लोकल बॉडी की तरफ से जो सुविधाएं अनुमन्य हैं, वो सारी की सारी सुविधाएं सेट राइट हों। स्मार्ट सिटी का अर्थ यह है।
स्मार्ट सिटी में सर, स्मार्ट सिटी में कहा गया था कि मूलभूत सुविधाएं हों, लटकते हुए तार ना हो, एकदम साफ सुथरा हो। क्या लगता है कि हो पाया पूरा?
जी, मैं उसी दिशा में आगे बढ़ रहा हूँ और हम उम्मीद करते हैं कि हम निश्चित रूप से जो उद्देश्य, जिस उद्देश्य से ये घोषित किया गए, जिस उद्देश्य से ये कल्पना की गई, उसको हम साकार करेंगे।
नगर निगमों के पास में कर्मचारी नहीं है, बड़ी दिक्कत यह है कि, और सफाई कर्मचारी की बात करें, कूड़ा जितना आता है उतना उठाने की उनके पास में व्यवस्था नहीं। अट्ठारह टन कूड़ा निकलता है, चौदह टन कूड़ा उठाने की उनके पास में ताकत है, चार टन कूड़ा हर रोज छूट जाता है।
लोकल बॉडीज़ के पास सारी पावर्स हैं अपनी, उनके पास कर लगाने की पावर है, कर वसूल करने की पावर है। जो पैसा दिया जाए, चाहे केंद्र सरकार का चौदह वित्त का पैसा हो, चाहे राज्य वित्त का पैसा हो, चाहे अवस्थापना निधि हो, चाहे दूसरे मद में पैसा दिया जाए, तो उनको पूरी तरह से उसको खर्च करने की पावर है बोर्ड से रेजोल्यूशन पास करके। तो जो उनका बोर्ड होता है उसके पास पावर्स हैं कि वो अपने हिसाब से उन उसका पैसा खर्च कर सके।
कर्मचारी है नहीं। आपने चालीस हजार सफाई कर्मचारियों की संविदा पर भर्ती की बात की थी।
हमारे पास लगभग एक लाख कर्मचारी हैं। कोशिश यह है कि अल्टीमेटली कि हम सफाई व्यवस्था को पूरी तरीके से चुस्त दुरुस्त करें और इस दिशा में काफ़ी कुछ किया भी गया। मिसाल के तौर पर जो पहले साल में यानी दो हज़ार सत्रह अठारह में हमने तीन लोकल बॉडीज़ को राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया था स्वच्छ भारत मिशन के तहत। तीन लोकल बॉडीज़ थी, अलीगढ़, गाजियाबाद और झांसी जिले की एक नगर पंचायत है समथर, उसको सम्मानित किया गया था, कि जिसका परिणाम ये हुआ कि इस बार हमको चौदह लोकल बॉडीज़ को सम्मानित किया गया राष्ट्रीय स्तर पर। तो स्वच्छता के क्षेत्र में जो ग्राफ नीचे की तरफ जा रहा था, अब हम ऊपर की तरफ चल रहे हैं।
एक मोदी सरकार और योगी सरकार जीरो भ्रष्टाचार टॉलरेंस की बात कर रही है आ, और चल भी रहा, लेकिन आपके विभाग में कभी कभी घटनाएं सुनने को, उसको रोकने के लिए क्या कर रहे हैं?
महीने के हर पहले शनिवार को मैं चार वार्ड देखता हूँ, उसमें से एक वार्ड बिना सूचना के और तीन वार्ड सूचना देकर। मैंने जैसे ही अप टू the mark सफाई नहीं पाई, तो एक कर्मचारी को बर्खास्त किया, दो लोगों को निलंबित किया और दो लोगों का दो दिन का वेतन काटा विदाउट ब्रेकिंग their service. तो ये दंड का आपके सामने उदाहरण है।
बिल्कुल ठीक।
ऐसा नहीं है कि हम उसको नज़रअंदाज करें, लेकिन जिन लोगों के ऊपर आरोप लगते हैं, जो कर्मचारी काम करते हैं, जो लोग, जो पूरी मशीनरी है, तो आउटराइट सबको एक साथ एक जनरल परसेप्शन के आधार के ऊपर सजा नहीं दी जा सकती।
नहीं, ये जो आपके एक्से, जी बिल्कुल ठीक बात है,
लेकिन मेरिट के ऊपर जैसे किसी की शिकायत आई तो एक प्रक्रिया के तहत जांच करवा के उसको दंडित करते
आप बहुत अच्छी तरीके से कार्रवाई कर, जो कुछ एक्शंस हैं, कुछ जो अधिकारी हैं वो अभी भी अपने पुराने धर्रे पर चल रहे हैं।
हैं। पुराने ढर्रे से बहुत बड़ा परिवर्तन आया। पहले पिछली सरकारों में इस बात का भय नहीं था कार्रवाई का। अब अगर आप उनसे बात करेंगे तो कार्रवाई से भयभीत है।
एक मुख्यमंत्री जी की बहुत ही महत्वपूर्ण योजना, मतलब उनकी इच्छा थी कि नगर आयुक्तों में आई आईएएस को बैठा दिया जाए, क्योंकि डीएम और जो दूसरे आईएएस अधिकारी जिले में होते हैं वो नगर आयुक्त नगर का काम अच्छे से नहीं कर पाते हैं और उसमें चूंकि वो पीसीएस होता है इसलिए वो उनसे अपनी तरह से काम नहीं करा पाता। वो योजना कहाँ तक?
कुल मिलाकर स्थिति बेहतर करने के लिए हर संभव उपाय किए जा रहे हैं कि लोगों को जो अनुमन्य सुविधाएं हैं वो उनको अवश्य मिले।
और क्या ये भी योजना थी मुख्यमंत्री जी की कि जो केंद्र की योजनाएं हैं उनका नोडल अधिकारी इन्हीं नगर आयुक्तों को बना दिया जाए जो आईएएस अधिकारी हों, क्योंकि कमिश्नर के पास इतनी फुर्सत नहीं होती।
देखिए, वो तो देख ही रहे हैं, वो तो अपने हिसाब से देख ही रहे हैं।
जी
नगर आयुक्त के पास काफ़ी पावर्स हैं और वो देख रहे हैं, उसको बाकायदा उसको अपनी ड्यूटी को परफॉर्म भी करते हैं।
और इसीलिए व्यवस्था बेहतर बनाने में हमको जो परिणाम सुनाई पड़ता है कि पहले के मुकाबले में काफ़ी बेहतर है, ये परिणाम सुनाई भी पड़ता है और दिखाई भी पड़ता है।
अरे एक सवाल और है सर, पिछली सरकार में भर्तियों में ज़बरदस्त घोटाला किया गया था जिसकी आपने जांच भी कराई थी।
हमने जांच भी कराई, हमने एक सौ बाईस लोगों को निकाला भी, लेकिन लीगल मैटर में उन लोगों को उसमें स्टे मिल गया।
जी
लेकिन अभी मामला सब जुडिस है, अभी वो प्रकरण समाप्त नहीं हुआ। जो न्यायिक प्रक्रिया है उसका हम आदर भी करते हैं, न्यायिक निर्णयों का सम्मान भी करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल सही है कि जो आरोप लगे उसकी जांच हुई, अभी भी एस I T उसकी जांच कर रहा है, उसका क्रिमिनल एस्पेक्ट की, और जो प्रक्रिया अपनाई गई उसमें बहुत से सवालात खड़े हुए और उसका परिणाम ये हुआ कि निष्कर्ष यही है कि ऐसे लोगों को जो गलत तरीके से नियुक्ति पा गए तो पूरा की पूरा प्रोसेस जो है वो जिन जिनकी जिन्होंने खराब किया उन लोगों को आ, उनके साथ भी न्याय हो, और हम एक न्यायिक प्रक्रिया के तहत ही उनको सजा भी देंगे और उनके खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे।
हम्म। चलिए, इस वक्त एक छोटे से ब्रेक का चला है, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, लेकिन आप अपना स्क्रीन छोड़कर कहीं मत जाइए, क्योंकि ब्रेक के बाद जो हम सवालात करेंगे, चूंकि आप संसदीय कार्य मंत्री भी हैं और गरीबी उन्मूलन से लेकर के नगरीय विकास तक सारा जिम्मा आपके पास में है, तो कैसे गरीबी उन्मूलन हो रही है, प्रधानमंत्री आवास का क्या है, इस पर चर्चा करेंगे। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आ, सर, सीधा सवाल ये है, करीब साढ़े आठ सौ भर्तियां हुई थी जिसमें ए ई और जे ई भी थे, जिन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे कि वो गलत गलत उनको चयन किया गया।
देखिए, वो मामला कोर्ट में है और चूंकि मैटर सब जुडिस सब जुडिस है, इसलिए मैं सार्वजनिक रूप से कुछ भी कहने के लिए इस स्थिति में नहीं हूँ। लेकिन इतना हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि न्याय का एस्टेब्लिश सिद्धांत है कि न्याय हो और न्याय दिखाई भी पड़े।
आप संसदीय कार्य मंत्री भी हैं, विधानसभा शानदार चलती है, इसमें कोई शक नहीं, लंबे पीरियड के लिए भी चलती है, लेकिन लगता है क्योंकि आपको उतनी मशक्क़त नहीं करनी पड़ती क्योंकि आपके पास भारी मेजॉरिटी है।
जिस जब विधानसभा चलती है तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम रात में बारह एक बजे तक तैयारी करते हैं। कभी कभी जिस दिन बिल वगैरह होते हैं तो उस दिन रात रात भर तैयारी करनी पड़ती है। सरकार हर बात का जवाब देने के लिए सक्षम है और इसी आधार पर हम किसी को ये कहने का मौका नहीं देते कि सवाल का जवाब घुमा फिरा कर दिया गया या सही नहीं दिया गया। हमारी कोशिश यही रहती है कि टू the point जवाब हो, और ताकि विधानसभा वो मंच है उसके माध्यम से पूरे प्रदेश की, पूरे देश की जनता जानती है कि प्रदेश में क्या हो रहा।
सर समय चूँकि कम है इसलिए जल्दी जल्दी कर लेते हैं। अमृत योजना आपका क्या, कहाँ तक पहुंची ये योजना?
देखिए, अमृत योजना में ग्यारह हजार चार सौ इक्कीस करोड़ रुपए का प्रोविजन था और अभी तक हमने लगभग दस हजार करोड़ रुपए के शासनादेश जारी कर दिए। ये उपलब्धि है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री आवास योजना में B L C lead construction में, बेनिफिशियरी लेड कंस्ट्रक्शन में हम टॉप पर हैं। उस चाहे अमृत योजना हो चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो, इसमें पिछले दो साल की योगी जी की सरकार में बहुत अच्छा काम हुआ।
फिर आपने स्वच्छ पानी की बात कही, आ, मोदी जी कह रहे हैं कि वन आ, नल से जल।
इधर हाल ही में जो परिस्थिति हुई है, पानी की स्थिति पहले के मुकाबले में जहाँ तक पेयजल की स्थिति शहरों की है बहुत बेहतर है, बहुत अच्छी स्थिति है। हम एक सौ पैंतीस लीटर पानी प्रतिदिन प्रति व्यक्ति उपलब्ध कराने में सक्षम है और जो ग्राउंड वाटर है उसकी रिचार्जिंग के
लेकिन पैंतीस लीटर तो बहुत कम है सर, बाकी जगह तो दो दो हज़ार दो दो हज़ार लीटर पानी यूज करते हैं प्रति व्यक्ति।
देखिए जो मानक है उसकी बात हम कर रहे हैं, लेकिन ग्राउंड वाटर रिचार्ज करने के भी हम बहुत तेज़ी से प्रयास कर रहे हैं कि वो रिचार्ज हो ताकि वाटर स्ट्रेटा ऊपर आए। और हमारी कोशिश होगी कि मोदी जी ने जो निर्देश दिया है, जो अपेक्षा की है, उस पर हम खरे उतरे।
देश प्रदेश नहीं बल्कि पूरे देश की जो समस्या है कि देश अस्सी प्रतिशत बिजनेस जो है सड़कों पर होता है, इंक्रोचमेंट हो जाता है, लोग निकल नहीं पाते हैं, जाम हो जाता है, पूरा रास्ता जाम हो जाता है, उसके लिए क्या कर रहे हैं?
देखिए, बिना जन सहयोग के कोई पॉलिसी कामयाब नहीं हो पाती।
इसमें भी हमको जन सहयोग की आवश्यकता है। कुछ लोगों को संपूर्ण जनता के साथ उनके हितों से, उनके मौलिक अधिकारों से खिलवाड़ करने की अनुमति नहीं दी जा सकती।
नहीं सर, अभी भी बरसात चल रही है, बरसात जब होती है तो पूरा सड़कों पर पानी भर जाता है, नालों की सफाई कागजों पर कर दी जाती है।
नालों की सफाई अब अब वैसी स्थिति नहीं है। आप देखिएगा, जो पुरानी स्थिति थी उसमें बहुत बड़ा बदलाव आया। नालों जो जो कंजेशन बढ़ा है उसका सबसे बड़ा वजह है आबादी। उतने ही इंफ्रास्ट्रक्चर में आबादी निरंतर बढ़ी, वाहन बढ़े, मैन पावर बढ़ी, यहाँ तक कि मोटरसाइकिल, साइकिल का कारें जितनी ज़्यादा मात्रा में बढ़ी हैं तो उसका कहीं ना कहीं प्रभाव तो पड़ता ही है, लेकिन पहले के मुकाबले में हम काफ़ी बेहतर स्थिति में हैं।
आप जब सड़कें पहले जब बनती थी तो उसमें मार्केशन होता था कि यहाँ से लेकर इस व्यक्ति के घर से लेकर के इस व्यक्ति के घर तक आ, सड़क बनेगी, और उसका बड़ा प्रचार प्रसार होता था, उसका काफ़ी फ़ायदा भी मिलता था। अब वो व्यवस्था रोक दी गई।
देखिए, मैंने कहा ना, लोकल बॉडी को चौदहवें वित्त में पैसा मिलता है, राज्य वित्त में पैसा मिलता है, अवस्थापना निधि में पैसा मिलता है, तो उनके पास कई मदों में पैसा मिलता है। शासन की तरफ से हम उनको पार्क के लिए पैसा देते हैं, अंत्येष्टि स्थल के लिए पैसा देते हैं, इस समय गौशालाओं के लिए पैसा देते हैं और तालाबों को सुदृढ़ीकरण और सौंदर्यीकरण के लिए भी पैसा देते हैं।
एक बड़ी बात यह कि जो आपके विभाग में पहले प्रमुख सचिव के रूप में एक आई ए एस नहीं हुआ करते थे, तीन साल तक ये विभाग बिना प्रमुख सचिव के चला, आपने हालांकि अब नियुक्त कर दिया है।
देखिए, हमने तो प्रमुख सचिव हमारे बहुत अनुभवी हैं, भारत सरकार में भी रहे हैं, अट्ठासी बैच के आई ए एस हैं और हमारे विभाग में बाकी जो लोग भी हैं वो भी अनुभवी हैं। हमने जल निगम में भी ये व्यवस्था की है, या तो चीफ इंजीनियर वहाँ का एम डी होगा और या फिर आई ए एस अधिकारी सचिव रैंक का व्यक्ति जो है वो वहाँ का एम डी होगा। इससे जो व्यवस्था में सुधार में हमें सहयोग मिलेगा।
गरीबी उन्मूलन विभाग भी आपके पास क्या कर रहे हैं गरीबी उन्मूलन के लिए?
देखिए, मुख्य रूप से जो स्वयं सहायता समूह हैं वो अपना सोसाइटी बनाकर कोई ना कोई छोटा प्रोजेक्ट लेकर उस पर काम करते हैं और हम उनको फैसिलिटेट करते हैं। हमने वेंडर्स पॉलिसी जो है वो बनाई है, उसकी नियमावली बना दी।
उसमें पंजीकरण, ताकि लोकल बॉडी के लोग और पुलिस के लोग किसी भी वेंडर को, स्ट्रीट वेंडर को परेशान न कर सकें।
देश क्या बल्कि दुनिया पूरी मंदी के दौर से गुजर रही है, आपके पास नगरीय रोजगार भी है, रोजगार के देने के लिए क्या योजना है आपके पास?
हम लोगों को प्रशिक्षित करते हैं, जैसे कंप्यूटर के क्षेत्र में हम प्रशिक्षण देते हैं, और भी ट्रेड है उसके क्षेत्र में हम प्रशिक्षण देते हैं। सूडा के माध्यम से हम पूरे प्रदेश में इस प्रकार का प्रशिक्षण देते हैं, उस लोगों को इस लायक बनाते हैं कि वो अपने पैरों पर खड़े हो सके और लोग जॉब भी पाते हैं। उससे निकले हुए लोग आजकल तो ट्रिपल सी, ट्रिपल ओ, बिना कंप्यूटर कोर्स के कहीं नौकरी नहीं मिलती, इसलिए उन लोगों को इस उसके माध्यम से जॉब भी मिलता है। और ये प्रक्रिया सतत चल रही है। पहले डिरेल्ड थी पिछली सरकार में, अब ये पटरी पर है और लगातार हम लोगों को रोजगार देते हैं।
ज़्यादातर जो उद्योगपति होते हैं वो आते हैं और उनकी नज़र ज़मीन पर रहती है कि ज़मीन का टुकड़ा ले लें, ज़मीन बड़ी मात्रा में ज़मीन ले लें। पिछली दो सर मैं इस सरकार पिछली दो सरकारों में मैंने देखा कूड़े से बिजली बनाने की योजना बहुत प्रचार प्रसार किया गया उसका, और उसके लिए ज़मीन भी खूब अलॉट की गई। वर्तमान में क्या स्थिति है?
एक अगर जो इन्वेस्टर है वो अपना पैसा लगाएगा तो उसको हम पैंतीस परसेंट सब्सिडी देंगे भारत सरकार के माध्यम से। दो हज़ार बीस तक ये योजना है, अभी तक चल रही। अगर हम जमीन देंगे तो ऐसे भी इन्वेस्टर्स हैं जो पूरा पैसा खुद इन्वेस्ट करेंगे, पूरे प्रोजेक्ट का पैसा। और हमने जो फ्लोट किया है अभी तक, तो लोकल बॉडीज़ को इससे इसके माध्यम से टेंडर फ्लोट करने का अधिकार है और लोग बिड आमंत्रित करते हैं और उसके आधार के ऊपर जो एल वन आता है उसको चयनित करके उसको काम दे दिया जाता है। तो आठ स्थानों पर ये हमने चयनित करके दिया है और हम उम्मीद करते हैं कि इसमें जो पुराने तजुर्बे हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए हम बेहतर परफॉर्म करेंगे और वेस्ट टू एनर्जी वाला जो कॉन्सेप्ट है उसको हम ज़मीन पर उतारेंगे।
भविष्य की क्या योजना है आपकी? कोई अच्छी को बढ़िया योजना?
भविष्य की योजना यह है कि लोकल बॉडी के द्वारा जो भी फैसिलिटीज़ जनसामान्य के लिए अनुमन्य है वो उनको ज़रूर मिले, चाहे स्वच्छता हो, एक स्वच्छ वातावरण हो, पेयजल की व्यवस्था प्रॉपर हो, सड़कें गड्ढा मुक्त हों और एक कॉमन मैन को किसी प्रकार की कोई दिक्कत न हो, लोकल बॉडी उनको फैसिलिटेट करे, ये हमारी योजना।
ये जो छोटा छोटा भ्रष्टाचार, जन्म प्रमाण पत्र बनाना, मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना, ये आम जनता इससे रोज रूबरू होती है, दो चार होती थी, इसको सुधारने के लिए आपके पास क्या योजनाएं हैं?
देखिए, हर तरीके से मैंने अलग अलग आपको बताया कि अगर कहीं इंक्रोचमेंट की बात आती है तो हमने एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव चलाने के लिए इन्फोर्समेंट विंग का तहत की तैयारी की। जो पेयजल की व्यवस्था की बात आई तो जो अमृत सिटी है एक लाख से ऊपर वाले, उनके लिए हमने व्यवस्था अलग से की। जो एक लाख से कम वाले सिटी हैं उसके लिए भी हमने बजट में भी व्यवस्था की। हमने ड्रेनेज को व्यवस्था सुधारने के लिए इस बार अनुपूरक में सौ करोड़ रुपए की अलग से व्यवस्था करवाई और जहां जैसे अगर कहीं ड्रेनेज की व्यवस्था नहीं है उसको हम करने जा रहे हैं। तो हमारे विभाग तो लोग नाली पनाले वाला विभाग है, यही लोग दिखाते हैं हमको, अब हम इसके आदी भी हो गए। और छोटी छोटी जो यूनिट्स हैं, मिसाल के तौर पर नगर पंचायतें हैं, हमारे पास चार सौ सैंतीस नगर पंचायतें, तो हमने योजना बनाई कि हर साल एक नगर पंचायत को एक जिले से चयनित करके उसको आदर्श बनाएंगे। पचहत्तर इस बार चयनित कर रहे हैं। पिछले दो सालों में हम डेढ़ सौ नगर पंचायतें चयनित कर चुके हैं, उनको आबादी के हिसाब से पैसा भी दे चुके हैं। जहाँ बीस हज़ार से ज़्यादा आबादी वहाँ चार करोड़, जहाँ दस हज़ार से बीस हज़ार की आबादी है वहाँ तीन करोड़, जहाँ उससे कम है वहाँ पर दो करोड़।
चाहे पॉलीथीन का पर रोक लगाने की बात हो, इंक्रोचमेंट की बात हो, या तमाम चीज़ें ऐसी हैं जिसमें जन सहभागिता की बहुत ज़रूरत पड़ती है, बिना जन सहभागिता के काम नहीं चलता। ऐसे में आप K news के माध्यम से प्रदेश की जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं कि किस तरह से वो आपका सहयोग करे और कैसे वो आपसे संपर्क करे?
बिना जन सहभागिता के, जन सहयोग के ये संभव नहीं है पूरी तरीके से स्वच्छ बनाना, क्योंकि हमारी दिनचर्या जो खाने पीने की है, जो रहन सहन की है, उसमें हम कोई चीज़ बीड़ी पियेंगे, सिगरेट पियेंगे, पान खाएंगे, हम तम्बाकू खाएंगे, हम बिस्कुट खाएंगे, चॉकलेट खाएंगे, तो उसका रैपर, पन्नी, कागज़ कहाँ फेंकें? इसके बारे में लोगों को अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए कि वो सफाई में सहयोग करें। साथ ही साथ पॉलीथीन स्वच्छता के मामले में सबसे बड़ा रोड़ा था, उसको हमने बैन किया। हम लगातार पेनल्टी कर रहे हैं लोगों की।
आज की दशा में कब जो योजनाएं चल रही वो कब तक पूरी हो जाएंगी?
देखिए, हर चीज़ का अपना अपना समय निर्धारित है। अमृत योजना दो हज़ार बीस तक है, जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की योजना सब्सिडी वाली है वो भी दो हज़ार बीस तक है। ये जो नगर पंचायतों को आदर्श बनाकर डेवलप करने वाली बात है, ये पाँचों साल चलेगी। और पेयजल की जो स्थिति है, जहाँ जैसी आवश्यकता होती है वहाँ पैसा देते हैं और पेयजल व्यवस्था सेटराइट करते हैं। लोकल बॉडी जो एक कॉमन सिटीजन के अधिकार हैं उसको देने में कोई कोताही नहीं करेगी।
बहुत शुक्रिया K news से बात करने के लिए।
Thank you very much.
ये हैं सुरेश खन्ना सर, जो बता रहे हैं कि जो अधिकार हैं लोगों के पास में, उन अधिकारों का तो प्रयोग करें, लेकिन साथ साथ में कर्तव्यों के प्रति भी ज़रूर सजग रहें, क्योंकि आप जब अपने कर्तव्य निभाएंगे, छोटी छोटी चीज़ों में अपना सहयोग करेंगे, तो ही नगर विकास विभाग भी बहुत अच्छी तरीके से काम कर सकता है और जो योजनाएं चल रही हैं उनको शानदार तरीके से पूरा करवा सकता है। आप हमें दीजिए इजाज़त, हमारी टीम के साथ में फिर हम आपसे रूबरू होंगे किसी ऐसे ही शख्स के साथ।